Morning stiffness in in joint, shoulder pain and knee pain. अच्छा, ये सारी एक ही बात है, मैं आपको अलग-अलग तरीके से समझा रहा हूं केवल। तो आपके शरीर में तीन हिस्से होते हैं और बहुत आसानी से समझिए इस तरीके से, हालांकि ये समझाना कोई बहुत अच्छी चीज नहीं है, फिर भी just for the sake of simplicity, आसानी से आपको थोड़ा सा कुछ बताया जा सके इसलिए मैं बता, बता रहा हूं। आपके शरीर का ऊपर का हिस्सा जो होता है, छाती से ऊपर का हिस्सा, इसे कफ प्रकृति का कहते हैं। छाती और कमर के बीच का हिस्सा जो है पित्त प्रकृति का हिस्सा होता है, और कमर से नीचे वात प्रकृति का हिस्सा। तो कफ प्रकृति यानी कफ प्रकृति का जो भी इंसान होगा उसके अंदर स्टिफनेस ज्यादा होती है। अगर दो कैटेगरी हम देखें और जनरलाइज करें कि मेल और फीमेल, तो फीमेल कफ प्रकृति की होती है, है ना, तो उनके अंदर बड़ी जल्दी स्टिफनेस आती है। और आप देखेंगे कि केवल एक generalise for the sake of generalise, ताकि आपको आइडिया लगे, तो आपके शरीर में चिकनाई जब भी ज्यादा होगी, जो चमक ज्यादा होती है, जिसे कहते हैं ग्लोइंग चीज जब भी ज्यादा होती है, तो इसका वो कफ होता है। लेकिन कफ आपके शरीर में रुकावट भी पैदा करता है। जब भी कोई रुकावट पैदा करेगा तो आप देखेंगे ऐसे लोगों के साथ में क्या होगा, स्टिफनेस यानी कि मूवमेंट में रुकावट आएगी। मूवमेंट में रुकावट को ही हम स्टिफनेस कह रहे हैं। और वो ठंड, जितना भी ठंडा होगा शरीर उतना वो बढ़ जाता है स्टिफनेस। जैसे ही गर्म होगा पिघलेगा वो कफ और स्टिफनेस कम हो जाती है। इसीलिए जब थोड़ा मूव करेंगे, थोड़ा हिलाएंगे joints को, तो स्टिफनेस कम हो जाती है, है ना। सुबह का हिस्सा दिन का सबसे ठंडा हिस्सा होता है और सुबह सुबह सबसे ज्यादा स्टिफनेस आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे लोग स्टिफनेस जिनको ज्यादा है वो अगर थोड़ा चलेंगे, थोड़ा बॉडी को मूव करते हैं, तो उनको स्टिफनेस में आराम मिलता है। इसका मतलब कि उनके अंदर मतलब मूवमेंट में ब्लॉक आ रहा है कफ के कारण, कफ प्रकृति के कारण, और वो ठंड की वजह से बढ़ जाता है। तो ऐसे लोग क्या कर सकते हैं, शरीर में अगर गर्मी बढ़ाने की क्षमता, मेटाबॉलिक हीट या गार्हपत्य अग्नि, मेटाबॉलिक हीट, पचान, इनके वो एक और चीज देखेंगे, उनके पाचन की क्षमता, हीट भी कम होती है, भूख भी ज्यादा नहीं लगती, खुल के भूख नहीं आती है, या फिर ऊर्ध्वगत वायु होता है, कोई चीज नीचे फ्लो नहीं होता, ऊपर की ओर फ्लो होता, कॉन्स्टिपेटेड रहते हैं, है ना, डकारें ज्यादा आएंगी, रिफ्लक्स होगा, कोई भी चीज नीचे से ऊपर की तरफ में जाने की कोशिश करती है, सिर में दर्द बनता है, आंखों में दर्द रहेगा, माइग्रेन का इश्यू रहता है। प्रॉब्लम कहां पे ज्यादा होती है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस बोल रहे थे, स्पॉन्डिलोसिस बोल रहे थे, है ना, ऊपर का हिस्सा जब भी आएगा तो वहां पे जो होगा स्टिफनेस आएगा, मूवमेंट में इश्यू होगा। क्या प्रॉब्लम है, बॉडी में मेटाबॉलिक हीट कम है, गार्हपत्य अग्नि जिसे जठराग्नि भी कहते हैं वो कम है। जितनी गर्म चीज खाएंगे उनको आराम मिलता है।
अगर वो गर्म पानी से नहाएँगे तो उनको आराम मिलता है, गर्म सेक लगाएँगे तो उनको आराम मिलता है, ठीक है ना। ये चीजें देखेंगे। गरम गरम वो चाय पीते हैं सुबह उठ के तो फिर उनको थोड़ा आराम मिलता है। वो गर्म चाय से नहीं मिलता, वो बेसिकली गर्माहट से मिलता है उनको, क्योंकि बॉडी में गर्माहट बढ़ाने की क्षमता, गर्मी बनाने की क्षमता कम है, कैपेसिटी नहीं है। तो एक काम करें, एक काम करें, ये सभी कर सकते हैं। हमारे लोग जब कुंभक करते हैं ना, जब प्रोग्राम ज्वाइन करते हैं, तो कई लोग कहते हैं कि हमको तो कुंभक करते करते पसीना बहुत आता है। तो हम ये बात उनको बताते हैं कि भाई आपने कुंभक किया, पसीना, आपने तो एक्सरसाइज नहीं किया, लेकिन फिर भी बैठे बैठे पसीना आ रहा है आपको, यानी कि आपका मेटाबॉलिक हीट हमने बढ़ा दिया, गार्हपत्य अग्नि बढ़ा दी। एक और चीज कहते हैं, कहते हैं कि हमें भूख ज्यादा लग रही है, इसका मतलब उनका हाजमा अच्छा हो रहा है, डाइजेशन अच्छा हो रहा है, चीजें बॉडी के अंदर फ्लो हो रही हैं। और चीजें होती हैं, ऐसे लोगों को हार्मोन इशू भी होता है, जिनका कफ प्रकृति होता है ना, उनका हार्मोन इशू भी होता है, हार्मोन इंबैलेंस होता है। तो हार्मोन इंबैलेंस लोगों का ठीक हो रहा है, हम ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम करते हैं, उनका कुंभक करने से हार्मोन इंबैलेंस ठीक हो जाता है। तो कहने का मतलब ये कि अब आप, मैं आपको सेम चीज को एक हीट एस्पेक्ट से समझा रहा हूं कि बॉडी के अंदर डाइजेस्टिव स्ट्रेंथ और फ्लो वो दोनों वीक है, उसको बढ़ा देंगे। फ्लो बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, थोड़ा अंदर प्रेशर डालते हैं तो फ्लो बढ़ेगा ना, अंदर प्रेशर बनाएँगे तो फ्लो बढ़ेगा ना, चीजें चलेंगी। तो कैसे अंदर प्रेशर बनाएँगे, सांस रोक के ही बनाएँगे ना, और कोई तरीका है क्या? और तो कोई तरीका नहीं है। तो आप कुंभक करेंगे तो ये इश्यूज आप देखेंगे कि बहुत जल्दी रिजॉल्व हो जाता है, बहुत जल्दी ठीक हो जाता है, है ना। इसकी कोई दवाई नहीं होती है। कोई दवाई खाने के बाद में आपका मेटाबॉलिक हीट बढ़ जाता है क्या? ऐसी कोई दवाई नहीं बनी और ना ही बन सकती है। आपका फ्लो बढ़ाने के लिए कोई दवाई होती है क्या? नहीं, फ्लो बढ़ाने के लिए नहीं होती, डिविएट कर देती है। तो नेचुरल आपके बॉडी का ही स्ट्रेंथ इस्तेमाल करेंगे तो वो ठीक हो जाएगा, दवाई खाएँगे तो खराब हो जाएगा। तो दवाई सोल्यूशन नहीं है भाई। ठीक है, वो मैनेजमेंट के लिए दो चार दिन आपने कोई चीज खा ली, वो एक अलग बात है, मगर ट्रीटमेंट तो करिए।